Hello everyone, welcome to study zone इस वीडियो में मैं आपको निपाव वाइरस के बारें बताऊँगा निपाव वाइरस की वज़े से अब तक केरल में कई जाने जा चुकी है और जो मिर्तेक थे उनके blood sample National Institute of Virology पूरे में बेजे गए और जो sample की report आई उसके मताबिक sample में इस दुरलब निपाव वाइरस की पुष्टी की गई सबसे पहले आता है कि निपाव वाइरस है क्या निपाव वाइरस का सबसे पहले पता 1998 में मलेशिया में लगा था और सबसे पहले मलेशिया के सुंगई निपाव गाउं के लोग इस वाइरस से संकर्मित हुए थे और इसी गाउं के नाम पर सुंगई निपाव गाउं के नाम पर इस वाइरस का नाम निपाव वाइरस पड़ा और इस दोरान ऐसे किसान इससे संकरमित हुए जो सुवर का पालन करते थे नेक्स्ट है कि ये वाइरस कैसे फैलता है ये वाइरस चमगादड से फैलता है और इन्हें फ्रूट बैट कहते हैं जब ये चमगादड किसी फल को खा लेते हैं या उसी फल या सबजी को कोई इनसान या जानवर खा लेता है तो वह उसे संकरमित हो जाता है निपा वाइरस इनसानों के लावा जानवर को भी परबावित करता है और इसकी अब तक कोई भी वैक्सिन तैयार नहीं हो पाई है और इसकी सुरात तेज सीरदर्द और फीवर से होती है इससे संकरमित वैक्ति की डेथ रेट 70% से ज़्यादा होती है नेक्स्ट आता है भारत में सबसे पहले निपा वाइरस खांपर फैला था तो भारत में सबसे पहले निपा वाइरस पश्चिम बंगाल में फैला था और ये पहली बार 2001 में और उसके बाद 2007 में इसका पता लगा गया था और ये पश्चिम बंगाल के सिलिगुडी दिले और उन सेक्तरों के लोगों में हुआ था नेक्स्ट है निपा वाइरस की खोज किस ने की थी तो निपा वाइरस की खोज डॉक्टर को बिंग चुआ ने की थी और इनों ने इसका पता 1998 में लगाया था और उस दोरान डॉक्टर बिंग मलेशिया की उनिवर्स्टी ओफ मलाया से ग्रैजुएशन कर रहे थे और वे इन दोनों टेम सेक लाइफ साइंस सिंगापूर में बेतोर साइंटिस्ट काम कर रहे हैं नेक्स्ट आता है यह वाइरस चमगादड से क्यों जादा फैलता है क्योंकि चमगादड एक मातर ऐसा सतंदारी यानि महमल है जो उड़ सकता है और यह वाइरस को एक जगह से दूसरी जगह तेजी से फैलता है चमगादड का मेटाबोलिजम तेज होने के कारण वाइरस इनके सरीर में बिना नुक्सान पहुंचाए काफी समय तक जिंदा रह सकता है चमगादड का खाया और फल या सबजी खाने से इस खास तरह का फंगल इनफेक्शन भी हो सकता है जो फेपडों के साथ साथ स्पिलीन और बोनमेरा को भी नुक्सान पहुंचाता है निपाव वाइरस के क्या क्या लक्संड दिखाई देते हैं तो निपाव वाइरस हवा से नहीं बलकि एक संकरमित व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और इसे इनफेक्शन होने के बाद कुछ खास लक्संड देखे जा सकते हैं जैसे कि वाइरल फिवर होने के साथ साथ सिरदर्द, मिचलियाना, सास लेने में तकलीफ, चक्क नेक्स्ट है निपाव वाइरस से कैसे बचा जाए तो निपाव वाइरस का संकरमन्ट चमगादड यानि फ्रूट वैट से फैलता है और निपाव वाइरस के इनफेक्शन से बचना है तो सुवर, घोड़े, पेड़ के गिरे फल आदी से दूर रहना चाहिए कोई भी फल या सबजी खरीदे तो ध्यान रखे कि ये कहीं से कटा हुआ या खुर्चा हुआ नहीं हो और पेड़ो से गिरे फल आदी का सेवन ना करें थैंक यू गाइज फोर वाचिंग और वीडियो प्लीज सब्सक्राइब टो ओर चैनल स्टेडी जोन फोर प्रप्रेशन ओफ अपकमिंग एक्जाम्स और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए अब आप हमें फेस्बुक लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारा फेस्बुक लिंक नीचे दिवा हुआ है आप इस पर जाकर हमें फेस्बुक पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियो आप तक फेस्बुक के दिवारा भी पहुंच सकें